दोस्तों आज हम बात करेंगे कोस्टिपेशन यानि कब्ज के विशय पर जिनको भी कब्ज की सिकायत है गैस एसीडिटी बनती है प्रापर रूप से पेट साफ नहीं होता या फिर अंग्री जी दौईया अंग्री जी दौईयों का सेवन करना पड़ता है पेट साफ करने के लिए आज हम आपको एक ऐसा नुष्का बताएंगे जिसके परियोग से कब्ज किसी कायत हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी पेट आपका पुरी तरह से नियमित रूप से पेट साफ होगा और यह तोस्तों बिना किसी साइड इफेक्ट का है या नुष्का आप परियोग करे इसका कोई शाइड इफेक्ट नहीं है पूरी तरह से निचुरल है तो दोस्तों बेट ना साफ रहने से हमारे सरीर में बहुत सारे रोगों का जर्म होता है बहुत सारे रोग उत्पन हो जाते हैं अगर पेट साफ ना हो एसीडिटी हो गैस बने पेट पुला-पुला रहता है किसी भी काम को करने में मन नहीं लगता हमेशा एक हमेशा है भीटनेस बनी रहती है शरीर हमेशा सुष्ठ रहता है कि दोस्तों है नीच को पूरी तरह से स्वस्त रखने के लिए यहां नुश्का बताने जा रहे हैं तो दोस्तों आपको समसे पहले लेना है कॉस्टर ओइल जिसे हम अरंड का तेल कहते हैं आपको आईरवेधिक या फिर अंगरेजी मेटकल इस्टोर पर आसानी से मिल जाएगा आपको लेना है कॉस्टर ओइल इसको आपको साम को परियोग करना है बस आपको लेना है धाई सोय मेल दूद लेना है दूद को अच्छी तरह उबालना है इस दूद में इस देल को लगभग 20 से 30 अमर डाल करके अच्छे से मिला लें मिलाने के बाद इसको साम को सोते समय खाना खाने के बाद परियोग करना है नियमित रूप से परियोग करें बस इसको दूद में उबाल करके दूद उबल जाए उसके बाद इस तेल को डाल करके चमत से हिला करके पी जाना है कुछ दिनों कोई नियमित परियोग से आपके कबजी की समस्या पूरी तरह से जड़ से ठीक हो जाती है तो दोस्तों इसका इस्तेमाल करें लाव उठाएं चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेल करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दने वागे